हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करूंगी खीर बनाने की बहुत ही इजी रेसिपी। इसके लिए हम एक लीटर दूध लेंगे। दूध को बॉईल करने के बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। ये 100 ग्राम चावल हैं। इनको मैंने दो घंटे पहले पानी में सोक करके रख दिया था। जब ये चावल दूध में अच्छे से पक जाएंगे फिर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैंने एक लीटर दूध पे एक कप चीनी ली है, लेकिन इसको आप अपने टेस्ट और ब्लड शुगर रीडिंग्स के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एनीवेज, जोक्स अपार्ट, अगर आप चीनी चावल के पहले ऐड कर देंगे तो चावल अच्छे से गलेंगे नहीं। सो मेक श्योर आप चीनी चावल के बाद ही ऐड करें। चीनी ऐड करने के बाद खीर को पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि चीनी अच्छे से चावल के साथ मिक्स हो जाए। उसके बाद इसमें इलायची पाउडर और थोड़ा सा केसर ऐड करेंगे। अब ये बनकर ऑलमोस्ट रेडी है। अब आप इसमें अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ करके हम इसमें थोड़ा सा कस्टर्ड ऐड करेंगे। कस्टर्ड को हम हल्के गुनगुने पानी या दूध में मिलाकर ऐड कर सकते हैं। लास्ट में थोड़े मखाने ग्राइंड करके इसमें ऐड करेंगे। मेक श्योर कस्टर्ड को पकाए नहीं, वरना खीर लिसलिसी हो जाएगी, इसलिए कस्टर्ड हमेशा फ्लेम ऑफ करके ही ऐड करें। अब हमारी खीर सर्व करने के लिए रेडी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching my video.